तो हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे chicken popcorn. ये खाने के लिए भी बहुत ही टेस्टी होता है और बनाने के लिए तो और भी इजी होता है, ठीक है फ्रेंड। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, आपको एक एक ingredient यहाँ पे बताते जाऊँगा मैं। यहाँ पे मैंने तीन पीस लेग चिकन लिया है। अभी मैं इसको बोनलेस करके भी आपको दिखा दूंगा ताकि आपको भी मालूम पड़े कि हाँ इस तरह से बोनलेस किया जाता है। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ, ये वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ में ये Subscribe बटन दबा के बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि हम लोग का जो भी नया वीडियो है ना उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। तो यहाँ पे अभी मैंने लेग चिकन एक ले लिया है। अभी इसको है ना मैं यहाँ पे बोनलेस करके भी दिखा दूंगा आपको। तो इस तरह से आपको बीच में चीरा लगाना है और जो साइड साइड का है ना ये जो मीट इस तरह से आपको साफ़ कर लेना है। इसको भी इस, इसी तरह से नाइफ से इस तरह से साफ़ करना है। और जो भी यह बीच में आप देख रहे हो जो जॉइन वाला, वहाँ पे कट लगा, लगा के आपको इस तरह से हड्डी को है ना अलग करना होता है। देखिए मैंने कितना अच्छा से ये इसका जो बोन होता है ना हड्डी, उसको निकाल दिया है। तो आपको भी इसी तरह से निकाल देना है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को है ना रिप्लेस, रिप्ले करके भी आप देख, दे, देख सकते हो, तो आपको समझ में आ जाएगा। अभी जो हड्डी है ना ये साइड का जो हड्डी को है ना इस तरह से हम लोग मारेंगे और इस तरह से ऊपर करके इस, इस हड्डी को भी हम लोग इस तरह से फाड़ के निकाल देंगे। तो अभी तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि किस तरह से बोनलेस करना है। अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को रिप्ले करके भी आप देख सकते हो, ठीक है फ्रेंड। तो मैंने ये साइड का जो भी हड्डी है ना उसको भी कटिंग करके निकाल दिया है बाहर। और जो भी अंदर का ये जो है देख रहे हो ना साइड का जो हड्डी, इसको भी इस तरह से निकाल दूंगा। फ्रेंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरह से मैंने उस बोन को भी यानी कि हड्डी को भी निकाल दिया है। अब देख सकते हो कितना अच्छा से मैंने यहाँ पे बोनलेस कर दिया है। तो आपको भी इसी तरह से बोनलेस करना है। अभी देख सकते हो यहाँ पे छोटा सा एक बोन रह गया था, उसको भी मैंने इस तरह से निकाल दिया है कटिंग करके। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा से मैंने बोनलेस कर दिया है। तो आपको भी इसी तरह से लेग चिकन को है ना इस तरह से बोनलेस करना होता है, ठीक है फ्रेंड। तो आपको अभी तो समझ में आ ही गया होगा किस तरह से करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने चिकन को है ना पूरा बोनलेस कर दिया है। तीन लेग चिकन था उसको पूरा बोनलेस कर दिया है। ये देखिए कितना अच्छा से मैंने कर दिया है। तो इसका क्वांटिटी है ना फोर, फोर फिफ्टी ग्राम निकल गया था। मैंने जब भी सबको बोनलेस कर दिया था तभी उसका वेट है ना फोर फिफ्टी ग्राम निकल गया था। तो अभी इसको है ना पीस करके भी आपको यहाँ पे दिखा दूंगा मैं, ताकि आपको भी समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई इस तरह से पीस करना है।
तो ये देखिए यहाँ पे हम लोग का एक पीस निकल गया है और यहाँ पे इस तरह से बीच में इस तरह से कट लगाएंगे और साइड में इस तरह से कटिंग कटिंग करेंगे छोटे छोटे पीस। याद रखिए फ्रेंड, ये एक पीस चिकन है ना मैक्सिमम आठ ग्राम का होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड, आठ ग्राम का चिकन पीस होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने चिकन को पूरा पीसेस कर दिया है। अब यहाँ पे है ना हम लोग इसको मैरिनेट कर देंगे, ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए आप। तो यहाँ पे है ना मैंने Black pepper powder है ना उसको मैंने वन टीस्पून डाल दिया है और साथ में यहाँ पे मैंने सॉल्ट भी डाला है। सॉल्ट है ना अपने टेस्ट अनुसार डालिए आप। और मैंने यहाँ पे है ना Chicken broth powder भी वन टीस्पून डाल दिया है। और यहाँ पे मैंने ड्राई थाई ड्राई thyme है ना वन टेबल स्पून डाल दिया है। और साथ में मैंने ड्राई parsley one table spoon, ये मैंने पूरा रेडीमेड मैंने बॉटल के लिया है, ठीक है फ्रेंड, तो आप भी ले सकते हो। और यहाँ पे मैंने चाइनीज़ सेजलिंग है ना वन टीस्पून लिया है, इसको भी हम लोग इस तरह से डाल देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे Peri peri powder भी है ना वन टीस्पून लिया है, अब इसको भी यहाँ पे डाल दूंगा इस तरह सा। और साथ में जो बॉटल का जो चिल्ली सॉस आता है ना red chilli sauce, मैंने वो वो भी वन टेबल स्पून यूज किया है। और साथ में मैंने यहाँ पे maida भी वन टेबल स्पून यूज़ किया है। और यहाँ पे corn starch होता है ना उसको भी मैंने वन टेबल स्पून यूज़ किया है। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अभी हम लोग है ना इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसी तरह से आपको भी मिक्स करना है। ये देखिए मैंने कितना अच्छा से यहाँ पे मिक्स कर दिया है। तो आपको भी इसी तरह से यहाँ पे मिक्स करना है। मुझे लगता है थोड़ा कुछ आ, कम लग रहा है इसमें, तो मैंने यहाँ पे है ना थोड़ा Peri peri powder है ना उसको भी फिर से मैंने वन टीस्पून डाल दिया है। और यहाँ पे maida भी वन टेबल स्पून डाला है और साथ में corn starch भी है ना उसको भी मैंने वन टेबल स्पून डाला है। और इस उसके बाद हम लोग इसको है ना अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे मैंने पूरा मिक्स कर दिया है। अभी है ना फ्रेंड इसको हम लोग मैक्सिमम हम लोग फ्रिज में, कूलिंग फ्रिज में ट्वेंटी मिनट तक इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे ट्वेंटी मिनट हो चुका है, मैंने फ्रिज से निकाल दिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स है ना हंड्रेड ग्राम ब्रेड क्रम लिया है। तो हम लोग अभी जो भी चिकन का पीसेस है ना हम लोग ये ब्रेड क्रम में ब्रेड क्रम्स क्रम में डाल के क्रम्स करेंगे। इस तरह से आपको पीसेस एक एक पीसेस यहाँ पे ब्रेड क्रम में डालना है इस तरह से, और चारों तरफ इस तरह से मिला देना है।
देख सकते हो आपको भी इसी तरह से मिलाना है। ये देखिए मैंने कितना अच्छे से लगा दिया है और उससे उसके बाद है ना पीस का ऊपर इस तरह से ब्रेड क्रम्ब डाल के आपको इस तरह से दबा लेना है ताकि जो ब्रेड क्रम्स है ना अच्छी तरह से वो चिकन ऑब्जर्व करे। ये देखिए कितना अच्छे से मैंने ब्रेड क्रम्स कर दिया है। तो आपको भी इसी तरह से क्रम्स करना है। देखिए फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए कितना अच्छे से लगा दिया है मैंने। तो आपको भी इसी तरह से लगाना है फ्रेंड, ठीक है। अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा किस तरह से लगाना है। तो यहाँ पे मैंने चिकन को है ना पूरा चिकन को यहाँ पे क्रम्स कर दिया है, आप देख सकते हो मैंने पूरा रेडी कर दिया है एक बॉल में। तो चलिए फ्रेंड अभी हम लोग है ना इसका जो chicken popcorn का जो सॉस होता है ना उसको बनाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने है ना एक छोटा सा वाइट बॉल ले लिया है। वाइट बॉल के ऊपर मैंने इस तरह से मैंने वाइट mayonnaise sauce है ना उसको मैंने दो टेबल स्पून भर भर के डाला है। और साथ में मैंने यहाँ पे Peri peri powder भी है ना वन टीस्पून लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे red chilli sauce है ना जो बॉटल का उसको भी मैंने वन टेबल स्पून दिए लिया है। यहाँ उसके बाद आपको कुछ भी नहीं डालना है इसमें, ठीक है। सॉल्ट वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, सब कुछ इसी में रहता है। तो इसको एक विक्स लेके इस तरह से मिक्स कर देंगे हम लोग। तो चलिए फ्रेंड अभी हम लोग ऑयल में फ्राई करने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने है ना स्टोव को ऑन किया है और यहाँ पे ऑयल को लगा दिया है। अभी ऑयल गर्म होने के लिए हम लोग वेट करेंगे। तो यहाँ पे ऑयल हम लोग का गर्म हो चुका है और जो भी चिकन हमने क्रम्स किया था ना फ्रेंड, तो यहाँ पे हम लोग डाल देंगे इसको। ये देखिए जो हमने क्रम्स किया था ना उस चिकन को यहाँ पे डाल देंगे। जब भी आप फ्राई करोगे ना फ्रेंड थोड़ा संभाल के करना है, ठीक है, क्योंकि ये ऑयल का मामला है, थोड़ा ध्यान से करना होता है। तो मुझे तो एक्सपीरियंस है। तो आप देख सकते हो मैंने जो भी चिकन है ना पूरा डाल दिया है यहाँ पे ऑयल में। तो हम लोग इसको है ना थोड़ा गोल्डन कलर आने का इंतज़ार करेंगे। जब भी आप इसको डालोगे ना हाई फ्लेम में करना है और पूरा चिकन डालने के बाद आपको स्लो फ्लेम में इसको फ्राई करना है, नहीं तो ऊपर ऊपर जल जाएगा, ये अंदर तक नहीं पकेगा फिर, ठीक है फ्रेंड। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा से गोल्डन कलर यहाँ पे आ चुका है। अभी इसको है ना हम लोग एक स्टेनर का मदद से इसको निकाल देंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा से यहाँ पे फ्राई हो चुका है, गोल्डन कलर आ चुका है। जब भी ये फ्राई होता है ना तो ऑयल का ऊपर तैरने लगेगा, तो आपको समझ समझ जाना चाहिए कि हाँ ये फ्राई हो चुका है, यानी कि पक चुका है, ठीक है फ्रेंड। तो मैंने यहाँ पे पूरा निकाल दिया है, एक बॉल में निकाल दिया है। अभी आप देख सकते हो मैंने पूरा फ्राई करके रेडी कर दिया है। और यहाँ पे है ना जो Peri peri powder होता है ना, तो उसको उस पाउडर को यहाँ पे चिकन के ऊपर डाल के हम लोग मिक्स कर देंगे इसको। तो आपको देख समझ में आई आ ही गया होगा कि मैं कौन सा Peri peri powder use करता हूँ। तो इसी तरह से आपको ऊपर चिकन के ऊपर जो Peri peri powder है ना, इस तरह से डालना है और उसके बाद इसको मिक्स कर देना है। ये देखिए मैंने पूरा मिक्स कर दिया था। अब इस चिकन को है ना आपको इस तरह से फोड़ के भी दिखाऊंगा मैं, ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये अंदर तक पक चुका है। ये बहुत क्रिस्पी बन गया था और इतना गर्म था कि मेरा हाथ ही जल गया था। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा से chicken popcorn यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड, अभी हम लोग इसको है ना एक बॉल में डाल के प्लेटिंग करेंगे हम लोग। तो देख सकते हो यहाँ पे mayonnaise sauce सामने बनाया था, वो सॉस है चिली मायो बोलता है इसको, ठीक है। और ये chicken popcorn फ्राई होके रेडी है। तो फ्रेंड ये रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye friend, take care.